सबी बच्चों को सीखना होगा आइए हरोइक कपलेट को देखते हैं हम लोग पहलें ? क्या बात है bear लुए हरोइक कपलेट yes guys there a 1-2 कि देखिये हमेशा मैं ने ये बता है कि जो कपलेट होता है आपका मैंने पिछली क्लास में बता चुका हूँ ये तीसरी क्लास है बाइद वे आपकी तो पिछली क्लास में मैंने बताय था कि जो कपलेट होता है C-O-U-P-L-E-T कपलेट अरे वही कपल मतलब सो दो होते हैं तो जो हेरोईक कपलेट होता है और कपलेट में एक अंतर नजर आता है देखिए जो कपलेट होता है तो दोनों लाइन इसकी राइम तो करती है इसी तरह हेरोईक कपलेट में भी आपकी दोनों लाइन राइम करेंगी है न दोनों की राइमिंग स्कीम सेम होगी राइमिंग करेंगी दोनों एक दूसरे से लेकिन अंतर क्या है समझेगा ये हमेशा आयम्बिक पैंटामीटर में होगा जो हेरोईक कपलेट है वो हमेशा आयम्बिक पैंटामीटर में रहता है ठीक है? Yes अब वर्स विद फाइव आयम्बिक फीट अब फाइव आयम्बिक फीट का क्या मतलब है? एक आपके एक्जाम में क्वेश्चन आता है याद कर लो बच्चो काम आएगा दिमाग से याद करो नहीं याद करोगे काम कल्यान हो जाएगा ठीक है? देखिए आयम्बिक पैंटामीटर का मतलब होता है कितने सलेबल? टैन सलेबल है इसी को बूला जाता है स, वाई दबल ल ए, वी, आइ, आ, पैंटामीटर बोला जाता है तो हैरोईक कपलेट में क्या होता है? यह हैरोईक कपलेट एक्चुली नियो-क्लैसिकल टाइम बीरेड में जब आप नियो क्लासिकल पढ़ते हैं हिस्ट्री ना पढ़ी हो तो मेरा रिक्वेस्ट है कि सभी बच्चों जितने भी छोटे मोटे लंबे चोडे है ना गोरे काले कलूटे टाइप है ना जैसे भी हैं सब लोग प्लीज ये टर्म्स और हिस्ट्री पढ़ लीजिएगा अच्छे से पढ़ लीजिएगा मैंने डाल रखा है इसी चैनल पर डाल रखा है बहुत ही बड़िया वीडियो है 6 गंटे वाला देख लोगे मजा आ जाएगा तो नियो क्लासिकल टाइम पीरिड में जैसे आपके ड्राई डेन भईया थे है ना ड्राई डेन भईया और एलेक्जेंडर पोप भईया तो ये लोग यूज करते थे हरोई कपलेट को बहुत ज़्यादा ये लोग यूज करते थे ठीक है? घयस और दोनों लाइन हमेशा जो है एक दूसरे से राइम करती हुई नजर आएंगी दोनों लाइन एक दूसरे से हमेशा राइम करते हुई नजर आती हैं हस लीजिए हसने का मौका है